नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं लिंक्स ग्रुप को। तो लिंक्स ग्रुप आपको यहाँ पे फिल्टर ग्रुप के जस्ट साइड में मिल जाता है, जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में कवर किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो वॉच नहीं की है तो आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फीचर है। सो लिंक्स, ओके, तो लिंक्स ग्रुप आपको वर्ड के अंदर भी मिलता है, MS word के अंदर भी आपको ये मिल जाता है। तो अगर हम वर्ड की बात करें तो वर्ड के अंदर आपको basically cross reference, bookmark and hyperlink तीन कमांड्स विजिबल होती हैं। बट अगर हम बात करते हैं एक्सेल की तो यहाँ पे आपको क्रॉस रेफरेंस एंड बुकमार्क का कोई भी ऑप्शन विजिबल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों पेजेस नहीं है। यहाँ पे सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन दिख रहा है, वो है hyperlink. सो इसका वर्किंग प्रिंसिपल बिल्कुल सेम है, जैसा कि ये वर्ड में काम करता है इसी तरह आपका ये एक्सेल में भी काम करता है। तो बेसिकली लिंक क्या होता है, एक hyperlink किसी भी दूसरे डॉक्यूमेंट को ओपन करने में या फिर कोई वेब पेज है या फिर आपको किसी एक सीट से दूसरी सीट पे जंप करना है, तब आप यूज़ करते हो hyperlink का। तो इसको अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली Ctrl+K press करना है अपने कीबोर्ड से, या फिर आप यहाँ पर कमांड के ऊपर लेफ्ट क्लिक भी कर सकते हो। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स विजिबल होगा और इस डायलॉग बॉक्स के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ पे आपको टेक्स्ट टू डिस्प्ले दे रखा है, स्क्रीन टिप यहाँ पे आपको दे रखा है, बुकमार्क दे रखा है और नीचे की तरफ आपको एड्रेस भी मिल जाता है। नाउ इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ और टैब्स दे रखे हैं, एग्जिस्टिंग फाइल और web page, place in this document, create new document, email address. So don't worry, हम आज की वीडियो में सारी चीज़ें समझेंगे hyperlink के रिगार्डिंग। ओके, तो यहाँ पे आपको दे रखा है करंट फोल्डर। ओके, तो आप एक hyperlink के थ्रू एक फोल्डर को भी ओपन कर सकते हो। Just I am writing here folder. Okay, तो अभी ये क्या है, अभी एक नॉर्मल टेक्स्ट है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये इजीली एडिट हो जाएगा। बट अगर मैं इस पर hyperlink अप्लाई कर देता हूँ तो इस पर जब भी मैं क्लिक करूँगा, इस टेक्स्ट पे मैं जब भी क्लिक करूँगा तो एक फोल्डर यहाँ पे ओपन होगा। तो फोल्डर आपको इस डायलॉग बॉक्स से चूज़ करना है। अब ये डायलॉग बॉक्स हो सकता है आपको यहाँ पे समझ नहीं आ रहा हो तो आप सारे फोल्डर्स ओपन कर सकते हो। यहाँ पे एक छोटा सा आइकन दिया हुआ है browse for file, simply click on that, और यहाँ पे आपको सारे जो भी एक्सप्लोरर के फोल्डर्स हैं, आपके my computer के फोल्डर्स हैं, वो विजिबल हो जाएंगे। Just suppose I want to add folder reference, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। सिलेक्ट करने के बाद ये आपसे बोल रहा है ओपन। ओके, because हमने यहाँ पे क्या सिलेक्ट किया, यहाँ पे हमने सिलेक्ट किया browse for file, which means हम एक फाइल ओपन करना चाहते हैं लिंक पे क्लिक करने के बाद।
ओके, तो अगर आप यहाँ से फोल्डर ओपन करना चाहते हो तो सिंपली आपको सिलेक्ट कर लेना है जो भी फोल्डर आप चाहते हो। अब यहाँ पे सिर्फ डॉक्यूमेंट्स आपको बाय डिफॉल्ट विजिबल हो रहा है। अगर आप फोल्डर चेंज करना चाहते हो तो ये जो छोटा सा एरो है इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आपको सारे एक्सप्लोरर के फोल्डर्स विजिबल हो जाते हैं। जस्ट मेरे को यहाँ पे डाउनलोड्स फोल्डर का रेफरेंस देना है तो मैं यहाँ पे सिंपली ओके कर दूंगा। तो ये मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा तो मेरा डाउनलोड्स जो फोल्डर है वो ओपन हो जाएगा आपके सामने, कुछ इस तरह। तो इस तरीके से आपका hyperlink काम करता है। अभी हमने सिर्फ फोल्डर ओपन किया, अब हम यहाँ पे कोई फाइल ओपन करना चाहते हैं तो हमने यहाँ पे टेक्स्ट लिखा फाइल। अब इसके ऊपर हमें hyperlink अप्लाई करना है तो अगेन आप कमांड पे क्लिक कर सकते हो या फिर Ctrl+K shortcut की आप यूज़ कर सकते हो, जो कि आपका टाइम सेव करेगा। ना मेरे को अभी यहाँ पे कोई फाइल ओपन करनी है, जस्ट मेरे को यहाँ पे एंगुलर ये एक फाइल है मेरे सिस्टम के अंदर। अब आप फाइल पूरे यहाँ पे अगर आपको विजिबल नहीं हो रही है, मान लो आपकी जो फाइल है वो डॉक्यूमेंट फोल्डर के अलावा कहीं और रखी हुई है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है browse for a file. And now आप देखोगे यहाँ पे सारे फोल्डर्स आपके विजिबल हो रहे हैं। तो जिस भी फोल्डर में जिस भी फाइल का आप यहाँ पे रेफरेंस देना चाहते हो उसको आपको सिंपली सिलेक्ट कर लेना है गाइस। जैसे मैं डाउनलोड्स में गया एंड मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, ये IPW something एक फाइल है और मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया ओके। Now अभी आप यहाँ पे देख रहे हो this is the address. तो ये क्या है, ये आपकी डायरेक्टरी एड्रेस है जहाँ पे वो फाइल रखी हुई है। सिंपली आपको ओके कर देना है। नाउ जब भी मैं इस पर क्लिक करूँगा तो एक्सेल आपसे वार्निंग पूछेगा और यहाँ पे आपको फाइल करके ओपन करके दे देगा। तो ये आपकी एक फाइल है जैसा कि आप देख पा रहे हो। तो अभी आप यहाँ पे इसको क्लोज कर सकते हो और इस पर क्लिक करोगे तो आपका फोल्डर ओपन होगा और इस पर क्लिक करोगे तो आपकी वो फाइल ओपन होगी जिसका रेफरेंस हमने पास किया है। अब गाइज यहाँ पे थोड़ा सा हम चेंज करने वाले हैं। मान लो मेरे को यहाँ पे कोई URL open करना है, ठीक है। तो URL open करने के लिए आपको यहाँ पे टेक्स्ट लिखना है तो आप लिख सकते हो और आप डायरेक्टली टेक्स्ट यहाँ पे भी ऐड कर सकते हो। Just I am opening Google, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया गूगल। ओके, सो अभी मेरे को गूगल का यहाँ पे URL चाहिए होगा। तो URL आप कहाँ से लेके आओगे? URL आप यहाँ पे क्लिक करोगे, simply browse for the web, and यहाँ पे आपका जो ब्राउज़र है, डिफॉल्ट ब्राउज़र है सिस्टम का, वो ओपन हो जाएगा। अभी आपको यहाँ पे सिर्फ गूगल सर्च करना है इस तरह और सिंपली इस स्ट्रिंग को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आप चाहो तो बंद कर सकते हो। ना यहाँ जो एड्रेस वाला सेक्शन है इसमें आपको अपने वेब पेज का एड्रेस दे देना है। वेब पेज कोई भी हो सकता है, जस्ट मैंने अभी गूगल का एग्जांपल लिया है, आप चाहो तो कोई और वेब पेज भी ऐड कर सकते हो। क्लिक करोगे ओके पे और आप यहाँ पे देखोगे गूगल करके एक लिंक बना और जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा ना, आप देखोगे यहाँ पे ये गूगल ओपन कर देगा। और मैं ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ कर रहा होता हूँ क्योंकि आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब भी काम करते हो तो वहाँ पे आपको 4 से 5 अकाउंट दे रखे होते हैं और वो सारे अकाउंट्स आपको रिमेंबर करने, उनके लिंक से याद रखना बहुत डिफिकल्ट सा टास्क हो जाता है। और ये तब होता है जब आप कोई नई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करते हो। तो उन अकाउंट्स के URL बना के आप एक डॉक्यूमेंट में सेव कर लीजिए और सिंपली उस टेक्स्ट पे क्लिक करिए और आपका वो जो URL है वो ओपन हो जाएगा। तो ये आपका फोल्डर हो गया, फाइल हो गया और यहाँ पे आपका एक URL भी हो गया। Now the screen tip, अभी हम यहाँ पे इसका स्क्रीन टिप चेंज करने वाले हैं, तो हम एग्जिस्टिंग लिंक का यूज़ कर रहे हैं, कंट्रोल के दोबारा से। अब यहाँ पे आप एक ऑप्शन दिख रहा है screen tip. Okay, screen tip क्या है, जो आपको विजिबल हो रहा है। जैसे मैं यहाँ पे माउस ओवर कर रहा हूँ ना, तो आप ये देख रहे हो, ये एड्रेस जो दिख रहा है छोटे से डायलॉग बॉक्स में https://www.google.com, this is the screen tip. Okay, और ये आपको फाइल एंड फोल्डर में भी विजिबल होगा, ये देखो। ओके, तो आप जब ये चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे आप Ctrl+K press करोगे एंड स्क्रीन टिप पे क्लिक करोगे। So we are writing here only open Google. Okay, so sorry for spelling mistake, and click on OK. Again OK, click on mouse over, you can see open Google. Now अगर आप यहाँ पे इसका स्क्रीन टिप चेंज करना चाहते हो तो प्लेस the cursor. Okay, अगर आप डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करोगे तो गाइज ये ओपन कर जाएगा, ठीक है। तो आप एरोज की हेल्प भी ले सकते हो, कंट्रोल के, एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है स्क्रीन टिप पे। So open IPW something file is there. Okay, so you can write anything if you want. Okay, and click on OK. Now अगर आप यहाँ पे अभी माउस ओवर करते हो तो आप यहाँ पे देखोगे screen tip open IPW file. Now folder का लोकेशन यहाँ पे आ रहा होगा बाय डिफॉल्ट। अगर आप ये चेंज करना चाहते हो तो ये भी आप कर सकते हो। I hope आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। तो अगर आपको यहाँ तक क्लियर है तो अभी हम आगे बढ़ते हैं, कुछ और चीज़ें समझते हैं। ओके, तो ये आपका वन स्टेप बैक हो गया, मतलब डॉक्यूमेंट से पीछे वाला जो फोल्डर है वो आप ओपन करना चाहते हो, जैसा कि मेरा यहाँ पे डिफ़ॉल्ट यूज़र है, तो ये आप चेंज कर सकते हो। ये आपका मैंने कवर कर लिया, ये भी कवर कर लिया, ये भी कवर कर लिया। अब ये ऑप्शन रहता है टेक्स्ट टू डिस्प्ले का। ओके, now अगर मैं यहाँ पे कोई भी लिंक बनाना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पे लिख दिया लिंक। ओके, अब मैं यहाँ पे एक hyperlink बनाना चाहता हूँ, तो पहले मेरे को राइट करना पड़ रहा है, मेरे को लिखना पड़ रहा है कि मैं hyperlink के लिए क्या टेक्स्ट चाहता हूँ। आप चाहते हो मेरे को ये लिखना ना पड़े और मैं लिंक डायरेक्टली जनरेट कर पाऊँ, तो ये ब्लैंक सेल है। इवन दो आप यहाँ पे क्लिक करो, कहीं पे भी करो, कंट्रोल के। अभी आप यहाँ पे देखोगे ये एक ब्लैंक सेल है, तो मैंने यहाँ पे लिखा hyperlink, hyperlink. ओके, अब यहाँ पे आप जिस भी फाइल का लिंक बनाना चाहते हो उसको सिंपली सिलेक्ट कर लो। जस्ट मैंने यहाँ पे स्पार्कलाइन वाला डेटा लिया और स्क्रीन टिप भी आप ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो ओपन स्पार्कलाइन फाइल और अपने अकॉर्डिंग आप मॉडिफाई कर सकते हो। Okay, and click on okay. Now अभी आप देख पा रहे हो हमने टेक्स्ट डायरेक्टली लिखा जब हम लिंक जनरेट कर रहे थे। पहले हम क्या कर रहे थे, टेक्स्ट लिख रहे थे, उसके ऊपर हम hyperlink अप्लाई कर रहे थे, और ये आपका परफेक्टली वर्क करेगा guys, you can see.
तो ये आपका hyperlink वाला डेटा ओपन हो गया है जो आपकी hyperlink की फाइल में प्रेजेंट था। तो कुछ इस तरह आप hyperlink यूज कर रहे होते हो। कंट्रोल के कुछ और ऑप्शंस ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे आपको लुक इन में कुछ और ऑप्शन मिल जाता है, browse pages and recent files. तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये आपका इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, जो पेजेस आपने देखे हैं, जो आपने फोल्डर्स ओपन किए हैं, वो सारा डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा रिसेंट में जो अभी हमने यूज़ किए हैं। ओके, सो इसमें कोई भी आपका डिफिकल्ट टास्क नहीं है। अभी आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको दो चीज़ें मिलने वाली हैं, एक सेल रेफरेंस और एक आपका डिफाइन नेम। तो सेल रेफरेंस में आपको एक सीट से अगर दूसरी सीट पे जंप करना है तो आपको यहाँ पे उसका एड्रेस पास करना होगा। बट अभी हमारे पास एक ही सीट है तो मैं यहाँ पे एक प्लस का सिंबल यूज़ करता हूँ और आप यहाँ पे शॉर्टकट की भी यूज़ कर सकते हो। तो ये एक शीट 2 हो गई, एक शीट 1 हो गई। तो मैं यहाँ पे एक शीट 1 का लिंक बनाना चाहता हूँ तो आप डायरेक्टली बना सकते हो कंट्रोल के के साथ। आप यहाँ पे लिखो, प्रेस करोगे control K, sheet 1, sorry sheet 2, because sheet 1 पे हम करंटली वर्क कर रहे हैं। ये हमने टेक्स्ट भी लिख दिया। इसके बाद हमने यहाँ पे एड्रेस देना है, तो एड्रेस पे सिंपली आप क्लिक कर लो sheet 2 and cell address आप यहाँ से चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो। नाउ अभी हम इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखोगे शीट 2 पे हम आ गए हैं। अब शीट 2 से शीट 1 पे कैसे जाना है, सेम आपको दोबारा से क्या करना है गाइस, एक और hyperlink बनाना है और इस hyperlink में शीट 1 का सेल रेफरेंस जो भी आप देना चाहते हो दे सकते हो और यहाँ पे आपको टेक्स्ट पास कर देना है शीट 1 एंड आपको यहाँ पे सिंपली OK कर देना है शीट 2 ओके। Now अभी इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका शीट 1 पे जंप हो जाएगा। I think मैंने यहाँ पे रॉन्ग URL पास कर दिया है, let me cross check again. Okay, sheet 2, instead of this you need to click on sheet 1 and now you can see अभी मैं इस पे क्लिक करूंगा तो आप शीट 2 पे आ जाओगे, यहाँ पे देखो, और इस पे क्लिक करूंगा तो आप फिर से शीट 1 पे आ जाओगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इंटरनल hyperlink का यूज कर सकते हो। ये हमारा एक्सटर्नल hyperlink का पार्ट था और ये हमारा इंटरनल है। ओके, now आगे देखते हैं। तो आपको यहाँ पे दे रखा है एक डिफाइन नेम का ऑप्शन। ओके, सो कई बार क्या होता है गाइस, हमारे पास ना बहुत सारा डेटा होता है, क्योंकि आपको पता है excel के अंदर 10,48,576 रोज है। ओके, तो डेटा बहुत सारा होता है, बट वो सारा डेटा एक समान नहीं होता है, मतलब मल्टीपल सीट्स होती हैं, एक सीट यहाँ पे है, एक सीट यहाँ पे है, तो वो डिफरेंट डिफरेंट है। तो उन सीट्स को आप नेम्स असाइन कर सकते हो यूजिंग डिफाइन नेम। एक्चुअली ये ऑप्शन तो आपको इन डेप्थ हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं डिफाइन नेम के अंदर, बट मैं आपको थोड़ा ब्रीफ आइडिया दे देता हूँ जिससे आप डिफाइन नेम के ऊपर hyperlink अप्लाई कर सकते हो। ओके, let us suppose यहाँ पे कुछ डेटा है, यहाँ पे कुछ भी डेटा है, मान लो यहाँ पे नेम्स लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, मान लो फिजिक्स एंड यहाँ पे केमिस्ट्री के मार्क्स लिखे हुए हैं। ओके, तो ये रेंज मेरे को क्या करनी है, सेव करनी है सबसे पहले। अब इसको सेव करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो सिंपल सा बॉक्स आपको दिख रहा है जिसको हम नेम बॉक्स बोलते हैं, ओके, यहाँ पे आपको लिख देना है data. So this is the name of this range, मतलब आपने इस रेंज के लिए ना अभी नेम असाइन कर दिया है।
नाउ अभी आप देख पाओगे कहीं पे भी control K and you can see data आपका यहाँ पे विजिबल हो रहा है। तो अब आप OK करोगे, अभी आपको OK नहीं करना है, मान लो यहाँ से आपको जंप करना है उस डेटा के ऊपर या सीट के ऊपर, तो आप यहाँ पे ऐसे लिख सकते हो या फिर कंट्रोल के कर सकते हो एंड डायरेक्टली आप यहाँ पे लिख सकते हो डेटा। एंड इसके बाद आपको क्या करना है, place in this document, select this and click on OK. Now अभी आप जब भी इस पर क्लिक करोगे तो जो सेकेंड शीट पे आपका डेटा पड़ा हुआ है वहां पे आप जंप कर जाओगे, ये देखो। तो this is the internal link. तो एक फाइल से दूसरी फाइल पे, एक फाइल से दूसरी सीट पे जंप करना, ये भी आपका इंटरनल में आता है, और एक रेंज से दूसरे रेंज पे जंप करना, ये भी आपका इंटरनल में आता है, क्योंकि आप कोई भी एक्सटर्नल फाइल या फोल्डर या फिर URL open नहीं कर रहे हो, ये सारा एक्सटर्नल में आया, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं कंट्रोल के। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दे रखा है गाइस, क्रिएट न्यू डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे क्या होगा, एक्सेल आपके लिए एक डॉक्यूमेंट बनाएगा, जो भी आप यहाँ पे नेम असाइन कर रहे हो। पाथ एक्सेल ने आपको ये दे रखा है, बाय डिफॉल्ट ये डॉक्यूमेंट्स में जाता है, आप चाहते हो चेंज करना तो चेंज कर सकते हो। इसके बाद किस नेम से आप ये जो लिंक बनाना चाहते हो वो आपको पास करना होगा। Just like new document, I am writing here document, okay. अब ये जो डॉक्यूमेंट है मैंने लिख दिया है यहाँ पे डॉक्यूमेंट। अब ये यहाँ से आपको दो ऑप्शंस देता है, when to edit, मतलब आप इसको एडिट कब करना चाहते हो, अभी या फिर बाद में। तो अगर आप इसको साथ ही के साथ जो आप डॉक्यूमेंट बना रहे हो उसमें कुछ राइट करना है तो आप यहाँ पे लिख सकते हो edit the new document now और edit the new document later. Later means आप बाद में इसको एडिट करोगे। तो मैं इसमें अभी कुछ राइट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे जैसे ही OK करूँगा एक hyperlink बनेगा, साथ ही में आपको एक न्यू डॉक्यूमेंट भी मिलेगा और वो न्यू डॉक्यूमेंट इस डॉक्यूमेंट से hyperlink के थ्रू अटैच हो जाएगा। ओके, तो अभी आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद ये आपको एक न्यू ब्लैंक एक्सेल का डॉक्यूमेंट दे देगा। आप चाहो तो यहाँ पे कुछ भी डेटा लिख सकते हो अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग। तो ये आपका एक ऑप्शन होता है इसमें। ओके, और लास्ट वाला जो ऑप्शन है गाइज वो है ईमेल। ओके, तो स्क्रीन टेप आप दे सकते हो, नेम मैंने आपको बता ही दिया है। email address, तो सपोज एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आपका बहुत सारे डेजिग्नेशंस होती हैं, like manager, assistant manager and SME, there are different kind of peoples available in the organization. तो आपका यहाँ पे ईमेल एड्रेसेस आप सेव करके रख सकते हो। जैसे मान लो आपका एक नेम है, जिस एक बंदा है जिसका नेम है मोहन, एक का है महेश, एक है राहुल, एक है पवन। तो ये सारे अपना डिफरेंट डिफरेंट डेजिग्नेशन पे हैं एंड आप इनको कभी कभी मेल सेंड करना होता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, क्योंकि सारी चीज़ें आपके ऑर्गेनाइजेशन में मेल के थ्रू होती हैं। तो आप उन मेल्स का भी hyperlink जनरेट कर सकते हो और ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका हॉटमेल में ओपन होता है, बट विंडोज़ 10 एंड 11 के अंदर आपसे पहले पूछा जाएगा कि आप क्या यूज़ करना चाहते हो। जीमेल हो गया वेंडर एंड हॉटमेल हो गया, आउटलुक हो गया। ओके, तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। मान लो मैं यहाँ पे एक email address लिखता हूँ। ओके, तो मैंने लिखा है यहाँ पे Mahesh Thakur, and this is wrong email address but we need to provide, okay, gmail.com। तो ये मैंने बनाया। अभी आपको यहाँ पे टेक्स्ट डिस्प्ले भी दिखा रहा है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया भाई ओनली नेम। ओके, तो अब ये नेम यहाँ पे विजिबल कराएगा और जैसे मैं इस नेम पे क्लिक करूंगा तो ये डायरेक्टली आपका मेल के लिए ऑप्शन आपको दे देगा। आप subject and recently used email addresses यहाँ पे देख सकते हो। सब्जेक्ट आप सभी के लिए सेम रखना चाहते हो तो रख सकते हो, अदरवाइज इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जब भी आप मेल राइट करते हो तो सब्जेक्ट आपको मैनुअली लिखना होता है अकॉर्डिंग टू your topic, किसके बारे में आप डिस्कस करना चाहते हो। ओके करोगे, क्लिक करोगे यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे सारे जो भी मेल प्रोवाइडर्स हैं, Office 365, Outlook, Google, Yahoo, iCloud, और आपके पास अगर कोई अदर वेंडर है तो आप वो भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ओके, तो ये आप डायरेक्टली यहाँ से मेल सेंड कर सकते हो। ऐड अकाउंट का फीचर भी यहाँ पे दे रखा है, अगर आपका कोई और वेंडर आप यूज़ कर रहे हो तो वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो यही था गाइज आपका hyperlink के अंदर एक और ऑप्शन छोटा सा दे रखा है रिमूव लिंक का। तो आप यहाँ पे जाओगे, आपको सभी जगह पे ऑप्शन मिलेगा। रिमूव लिंक का मतलब ये है आपका टेक्स्ट डिलीट नहीं होगा, hyperlink रिमूव हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करोगे टेक्स्ट आपका एज it is है, बट आपका hyperlink रिमूव हो चुका है। एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको टेक्स्ट एडिट करना है तो बेसिकली नॉर्मल टेक्स्ट पे तो हम डबल क्लिक करके एडिट कर लेते हैं, बट इस पर क्या हम डबल क्लिक कर पाएंगे? नहीं। तो अब इसको एडिट करने के लिए क्या करोगे, एडिट करने के लिए आपको सिंपली इस सेल पे एरो से कर्सर प्लेस करना है, प्रेस करना है ओनली F2 function की, third key of the keyboard. Edit हो गया। आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, एक्सपेंड कर सकते हो अपने hyperlink टेक्स्ट को। That's it guys. So यही था आपका hyperlink के बारे में। I hope आपको सब समझ में आ गया होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट आउट करके बता सकते हो। धन्यवाद गाइस।